चीनी कंपनी शाओमी ने इस साल अप्रेल महीने में अपने फ्लेक्शिप स्मार्टफोन शाओमी मी 6 को लाउंच किया था चीनी मार्केट में लाउंच किये गए शाओमी मी 6 के दो वेरियंट पेश किये गए थे एक 6GB RAM और 64GB स्टोरेज वाला वेरियंट था तो दूसरा 6GB RAM और 128GB स्टोरेज वाला अब कंपनी में 6 स्मार्टफोन का 4GB RAM और 64GB स्टोरेज वेरियंट मार्केट में उतारा है शाओमी मी 6 के नए 4GB RAM और 64GB स्टोरेज वेरियंट को 2299 चीनी युवान करीब तेईस शुन्य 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 रुप्ये में लॉंच किया है याद रहे की फोन का 6 GB RAM और 64 GB स्टोरेज वेरियंट की कीमत दो 499 चीनी युआन करीब 23 500 रुप्ये है वहीं 6 GB RAM और 128 GB स्टोरेज वाला वेरियंट दो 899 चीनी युआन करीब 27 शुन्य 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 रुप्ये में मिलता है अफसोस की शाओमी के इस फ्लेक्शिप स्मार्टफों को अब तक भारत में लॉंच नहीं किया गया है शाओमी मी 6 के नए वेरियंट के अन्य स्पेसिफिकेशन पर गौर करे तो साफ है कि कमपनी ने RAM और स्टोरेज के अलावा कोई बदलाव नहीं किया है इस फ्लेक्शिप के भी एहम खासियतों में लेटस्ट स्नैपड्रेगन 835 प्रोसेसर और डूल वियर कैमरा सेट अप है शाओमी मी 6 में कमपनी ने 5.15 इंच का डिस्पले दिया है फोम 3D ग्लास फीचर से लेस है जो फोम को प्रीमियम एहसास देता है फोम के किनारे स्टील ले स्टील के बने हैं हैंसेट में 2.45 गिगाहत्स 64 बिट ओक्ता कोर स्नैपड्रेगन 835 प्रोसेसर का इस्तेमाल किया गया है ग्राफिक्स के लिए एड्रेनो 540 जीपी यू इंटिग्रेटड है इसमें फिंगर प्रिंट स्कैनर फ्रंट पैनल पर ग्लास के नीचे मौजूद है कमपनी ने दावा किया है कि शाउमी मी 6 पर चोट या खरोंच का असर आसानी से नहीं पड़ेगा और यह मामूली पानी के चीटों से खराब नहीं होगा शाउमी मी 6 में पिछले हिस्से पर दो रियर कैमरे होंगे आईफोन 7 प्लस की तरह इस फोन में 12 मेगा पिक्सल के दो सेंस है एक सेंस बारह मेगा पिक्सल वाइड इंगल लेंस वाला है और दूसरा बारह मेगा पिक्सल का टेली फोटो सेंस है कनेक्टिविटी की बात करें तो शाउमी मी 6 हैंसेट 4G नेटवर्ट को स्पोर्ट करता है हैंसेट की बैटरी 3350 में एच की है